Hi everyone, welcome to another important analysis video. कल है बैंक निफ्टी की एक्सपायरी, कहाँ पे अच्छी मूवमेंट आ सकती है, लेवल्स कौन सी इंपॉर्टेंट रहेगा कल के लिए और कैसा रहेगा कल का मार्केट, सारी चीज डिस्कस करेंगे। अब देखो यहाँ पे आज का मार्केट देखो तो यहाँ पे बहुत अच्छा आज गैप अप ओपन होने के बाद देखो कल का Analysis देखा होगा तो हमने यहाँ पे 240 का टारगेट पहले बना के रखा था। अब मार्केट ने ओपन करते ही यहाँ से मार्केट बिल्कुल रजिस्टेंस से गिरा है। अब यहाँ पे रजिस्टेंस से यहाँ पे कोई भी कैंडलस्टिक पैटर्न बनाता है तो मैंने बोला था कि यहाँ पे पुट खरीदेंगे, बट यहाँ पे खुलते ही हम यहाँ पे पुट खरीद सकते हैं बिल्कुल नहीं। तो यहाँ पे तो ट्रेड प्लान बिल्कुल मिला नहीं। अगर यहाँ पे आपने रिटेस्ट पे ट्रेड लिया होगा तो यहाँ पे बहुत बड़ा स्टॉप लॉस, यहाँ पे मैंने भी कहीं ना कहीं यहाँ पे एसएल का सोचा था, पर मैंने ट्रेड नहीं लिया। इसका लॉजिक देखा हो, यहाँ पे लर्निंग मिलेगी भाई अच्छे से। मैं आप लोग को बताता हूँ, कोई भी रिटेस्ट पे आप लोग ट्रेड लेते हो, कभी भी कोई भी रिटेस्ट पे ट्रेड लेते हो तो यहाँ पे आप लोग को पहले टारगेट देखना है। टारगेट देखो, लेवल्स अपने हाथ में थी, आप देखो सारे, इसलिए बोलता हूँ कि अपने जोन मार्क रखे हो। यहाँ पे देखो मार्केट ये इसको क्रॉस नहीं कर रहा है, देखो हमारे लेवल्स कैसे काम करते हैं आप लोग को पता चल रहा होगा। अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे देखो थोड़ा सा एसएल तो यहाँ पे ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, बट टारगेट देखो, टारगेट यहाँ पे, टारगेट यहाँ पे देखो वन is to one का टारगेट था, ज्यादा टारगेट नहीं था। जहां पे वन is to to target मिलता नहीं वहां पे एंट्री नहीं करेंगे, कितना भी अच्छा सेटअप बन जाए। यहाँ पे यही तो सोचना है, अगर मार्केट में यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट हो जाए तो ये हमारी गलती होगी, सिंपल सी बात है। हमें पता है कि मार्केट यहाँ पे हमारा रिस्क टू रिवॉर्ड मेंटेन नहीं करवा रहा है, तो यहाँ पे हम एंट्री नहीं करेंगे, क्योंकि हमारे पास टारगेट था यहाँ पे, इसके नीचे यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे मार्केट ने देखो टारगेट तो अचीव किया, बट यहाँ पे मैं हमेशा आप लोग को बोलूंगा कि लर्निंग लेते रहो, मैं आप लोग को रॉन्ग लर्निंग नहीं दूंगा। सिंपल सी बात है, जहां one is to two risk to reward दिखता नहीं वहां पे कितना भी अच्छा सेटअप बन जाए, देखो मेरे लेवल्स तो काम करेंगे करेंगे, बट मैं आप लोग को बोलूंगा। बट यहाँ पे देख पा रहे यहाँ पे एक रिटेस्ट करने के बाद यहाँ पे आप लोग की एंट्री बन जाती थी। अब यहाँ पे रिटेस्ट मिलने के बाद ये छोटा स्टॉप लॉस होता था। अगर यहाँ पे आपने लॉजिक के साथ एंट्री करूंगी तो, तो ठीक है, सिंपल सी बात है। बट अगर यहाँ पे ऐसे लग के आपने एंट्री करी होगी तो ये थोड़ी सी गलत बात है, क्योंकि आप लोग के पास टारगेट है वन is to to नहीं बनता है तो यहाँ पे ट्रेड अवॉइड करेंगे, सिंपल सी बात है। उसके बाद यहाँ पे कोई भी सेटअप नहीं बना, ये आप लोग देख पा रहे होंगे। अगर वही अगर यहाँ पे दूसरी तरफ बैंक निफ्टी की बात करोगे तो बैंक निफ्टी में तो को, यहाँ पे कोई भी ट्रेड प्लान बना नहीं, आप लोग देख पा रहे होंगे। यहाँ पे भी देख पा रहे होंगे रिटेस्ट तो लिया, यहाँ पे ट्रेड ले सकते हो, बट देखो कितना बड़ा रिटेस्ट है। यहाँ पे ऐसा लगोगे तो टारगेट आपके पास है, तो टारगेट में देखो जहां one is to two risk to reward maintain नहीं होता वहां पे कितना भी अच्छा सेटअप बन जाए यहाँ पे फॉलो मत करो। देखो रिपीटेटिवली बता रहा हूँ, बट यहाँ पे आप लोग को लर्निंग लेना है। अब देखो यहाँ पे सिंपल सी बात है, कैंडलस्टिक को फॉलो करते हो तो यहाँ पे एक ट्रेड मिला होगा, बट यहाँ पे देखो ये हर दिन ऐसे अगर कैंडलस्टिक पे आप लोग ट्रेड करोगे तो कहीं ना कहीं यहाँ पे बहुत सारे स्टॉप लॉस शीट होते हैं। अगर आप लोग एक्सपीरियंस ट्रेडर हो तो आप लोग को पता है यहाँ पे। अब देखो यहाँ पे ये हंड्रेड पॉइंट, ज्यादा पॉइंट्स नहीं मिले, हंड्रेड पॉइंट्स मिले, बट हमारे जो ट्रेड प्लान रहते हैं यहाँ पे दो सौ पॉइंट तीन सौ पॉइंट ऐसे रहते हैं, ठीक है। इसलिए यहाँ पे सेटअप फॉलो करिएगा। अगर आप स्कैल्पर हो तो यहाँ पे कैंडलस्टिक पैटर्न पे यहाँ पे मैंने ऑलरेडी बहुत सारे वीडियोस बना के रखा है, यहाँ पे अगर चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना इसी लर्निंग के लिए। तो होप you मेरे Analysis और लेवल्स आप लोग को काम आ रहे होंगे। अब कल के लिए यहाँ पे बैंक निफ्टी की एक्सपायरी है, कहाँ पे ट्रेड प्लान करना है, लेवल्स देखो मार्क करके रखना है, यहाँ पे लेवल्स यहाँ पे ये जोन मार्क करके रखना, उसके बाद यहाँ पे जो प्रीवियस स्विंग वाला जोन है ये भी मार्क करके रखना। अब देखो कल यहाँ पे नीचे जाइए मार्केट, यहाँ पे गैप अप ओपन हो जाए, आप लोगों को कुछ नहीं करना।
बस थोड़ा सा प्लान समझिएगा, आप लोग को कहीं यहाँ पे कुछ नहीं करना। अब देखो सेटअप बनता है तो ट्रेड लेना है, वरना अवॉइड करना है, सिंपल सी बात है। अगर डिसिप्लिन को फॉलो करोगे तो यहाँ पे डिसिप्लिन के साथ चलोगे तो बड़े बड़े टारगेट्स अचीव होंगे, सिंपल सी बात है। अब देखो 42,800 पे कहीं ना कहीं क्लोजिंग मिली है, मार्केट थोड़ा सा मार्केट गैप अप ओपन होने के बाद निगेटिव बीरिश मूवमेंट में आया है। अब कल की ओपनिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। अब देखो यहाँ पे ये जो एरिया मार्क कर लेना और ये एरिया मार्क कर लेना। अब मार्केट कल जाके गैप अप भी ओपन हो जाए तो ये प्रीवियस स्विंग पे ध्यान रखना है, इसके ऊपर हम यहाँ पे बुलिश रहेगा मार्केट। और यहाँ पे अब कल जाके यहाँ पे मार्केट इस एरिया में ओपन हो जाता है तो हम यहाँ पे थोड़ा अवॉइड करेंगे, सिंपल सी बात है। बट अगर मार्केट यहाँ पे बहुत बड़ा गैप अप ओपन हो जाता है, जैसे कि यहाँ पे जो 43,000 के आसपास अगर ओपन हो जाता है और मार्केट नीचे आता है तो इस लेवल पे फिर से अगर कोई भी बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न बनाता है तो हम यहाँ पे कॉल के साइड जाएंगे। अगर यहाँ पे बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न बनाता है, बट अगर यहाँ पे इसको ब्रेक करना है तो पुल बैक पे ब्रेक करेगा या तो डायरेक्ट ब्रेक करने के बाद ऐसे रिटेस्ट पे आप लोग को एंट्री मिलती है तो दोनों सिनेरियो में हम यहाँ पे एंट्री करेंगे। फर्स्ट टारगेट ये रहेगा और सेकंड टारगेट ये रहेगा। अगर मार्केट इस जोन में ओपन नहीं होता तो ध्यान देना कि यहाँ पे गैप डाउन ओपन हो जाता है तो यहाँ पे ये एरिया मार्क लेना, यहाँ पे गैप डाउन ओपन होने के बाद मार्केट अपसाइड जा रहा है, फिर से इसी जोन में आ रहा है तो यहाँ पे आप लोगों को क्या देखना है कि मार्केट कुछ ऐसा कुछ स्ट्रक्चर दिखा रहा है कि प्रीवियस स्विंग अगर वो यहाँ पे ब्रेक नहीं कर पा रहा है तो प्रीवियस स्विंग का जितना भी छोटा स्टॉप लॉस हो सकता है उतना यहाँ पे हम यहाँ पे बुलिश ट्रेड लेंगे, सिंपल सी बात है। तो स्ट्रक्चर समझना पहले, यहाँ पे मार्केट को यहाँ पे थोड़ा स्टेबल होने देना, प्रीवियस स्विंग अगर ब्रेक नहीं कर पा रहा है तो मार्केट को बुलिश समझना। अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होने के बाद मार्केट अपसाइड जा रहा है, बट अगर गैप डाउन ओपन होने के बाद नीचे जा रहा है तो इसके नीचे रिटेस्ट पे आप लोगों को एंट्री करना है या तो यहाँ पे ऐसे पुल बैक पे एंट्री करना है। जितना छोटा स्टॉप लॉस हो सकता है उतना छोटा स्टॉप लॉस आप लोग यहाँ पे रिस्क मैनेज करके आप लोग का पहला टारगेट ये रहेगा। ये रहेगा कल के लिए सिंपल सा ट्रेड प्लान। यहाँ पे फ्लैट ओपन हो जाए, गैप अप ओपन हो जाए या तो गैप डाउन ओपन हो जाए, आप लोग को समझा दिया। और यहाँ पे अगर यहाँ पे इस एरिया में ओपन हो जाए, ऑलरेडी मैंने समझा दिया कि इसके ऊपर आप लोग को बुलिश ट्रेड लेना है। आप लोग का ये जोन कल के लिए टारगेट रहेगा, प्रीवियस डे का हाई पहला टारगेट रहेगा और यहाँ पे 43,400 आप लोग का फर्स्ट टारगेट, उसके बाद 43,500 आप लोग का सेकंड टारगेट रहेगा। अगर यहाँ पे आप लोग को देखो यहाँ पे फर्स्ट आप में आप लोग को ये टारगेट दे देता है और 43,500 पे कोई भी बेरिश कैंडलस्टिक पैटर्न बनाता है तो हम यहाँ पे पुट साइड के लिए एंट्री करेंगे। ये रहेगा कल के लिए सिंपल सा ट्रेड प्लान। बट अगर मार्केट यहाँ पे फर्स्ट हाफ में इस जोन में मार्केट टाइम पास कर जाता है तो किसी भी साइड में आप लोग को ब्रेकआउट या तो ब्रेकडाउन मिले तो आप लोग को जीरो टू हीरो प्लान करना है। यहाँ पे अगर मार्केट यहाँ पे साइडवेज हो जाता है, बट अगर प्रीवियस डे का हाई भी नहीं निकल पा रहा है और यहाँ पे 42,800 में नहीं निकल रहा है तो मार्केट में यहाँ पे साइडवेज रहेगा, आप लोग को जीरो टू हीरो प्लान नहीं कर सकते। यहाँ पे सिंपल सी बात है, अगर यहाँ पे जीरो टू हीरो प्लान करना है तो 43,300 के ऊपर, और यहाँ पे अगर यहाँ पे देखो फर्स्ट हाफ में आप लोग को 42,800 क्रॉस नहीं करता, उसके बाद सेकंड हाफ पे क्रॉस करता है तो यहाँ पे आप लोग को जीरो टू हीरो प्लान करना है। अगर फर्स्ट हाफ में अगर मार्केट नीचे रहता है तो यहाँ पे ध्यान देना कि ये जोन फर्स्ट रहेगा और सेकंड जोन अगर मार्केट यहाँ पे टाइम पास करके सेकंड हाफ में यहाँ पे ब्रेकडाउन मिल रहा है, या तो मार्केट यहाँ पे टाइम पास कर यहाँ पे ब्रेकडाउन मिल रहा है, तो हीरो टू जीरो इसके नीचे आप लोग कर सकते हो। ये रहेगा कल के लिए सिंपल सा बैंक निफ्टी का ट्रेड प्लान। इसमें भी कोई डाउट है तो आप लोग कमेंट में पूछ सकते हो। तो चलिए कल के लिए निफ्टी का पंद्रह मिनट पे क्या ट्रेड प्लान रहेगा। देखो यहाँ पे लेवल्स कैसे काम करते हैं। लेवल्स पे मार्केट ने ऑलरेडी तीन टाइम्स यहाँ पे एक सपोर्ट बना चुका है। ये देखो यहाँ पे रेजिस्टेंस बिकम सपोर्ट की तरह काम कर रहा है यहाँ पे। आई होप यू आप लोग देखो हर दिन आप लोग को लर्निंग मिलेगी। अब देखो कल की ओपनिंग बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो रही है। यहाँ पे देखना, अगर कल जाके यहाँ पे फ्लैट ओपनिंग हो जाती है तो प्रीवियस स्विंग यहाँ पे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। यहाँ पे ये एरिया मार्क कर लेना और यहाँ पे ये प्रीवियस स्विंग का एरिया मार्क कर लेना। मैं आप लोग को लिए यहाँ पे ये वाला जोन निकाल देता हूँ सो that आप लोग कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। तो यहाँ पे मैं एरिया मार्क कर रहा हूँ, यहाँ पे ये प्रीवियस स्विंग वाला ये एरिया है और ये वाला थोड़ा सा मैं एडजस्टमेंट करके यहाँ पे नीचे ले आ रहा हूँ, ठीक है। तो आप लोग को लिए यहाँ पे एरिया मार्क कर दिया है। यहाँ पे कहीं पे भी ओपनिंग हो जाए हम यहाँ पे ट्रेड नहीं करेंगे। बट अगर यहाँ पे गैप अप ओपन हो रहा है और थोड़ा सा नीचे आके यहाँ पे कोई भी बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न बनाता है, फाइव मिनट पे डबल बॉटम यहाँ पे कोई भी या तो पंद्रह मिनट पे हैमर बनाता है तो हम यहाँ पे बुलिश ट्रेड लेंगे। बट अगर यहाँ पे मार्केट यहाँ पे टाइम पास कर रहा है तो अननेसेसरी हम ट्रेड नहीं करेंगे। इसके नीचे अगर फ्लैट ओपन होने के बाद यहाँ पे डाउन साइड अगर मार्केट को बेरिश रहना है तो रिटेस्ट पे एंट्री अगर मिलती है तो यहाँ पे अच्छे से कॉन्फिडेंस के साथ एंट्री करना और ये वाला टारगेट रहेगा फर्स्ट टारगेट, और उसके बाद यहाँ पे प्रॉफिट सेलिंग स्टार्ट कर देना। बट आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पे ट्रेड करने के बाद यहाँ पे 19,000 एक साइकोलॉजिकल लेवल है, यहाँ पे कोई भी कैंडलस्टिक पैटर्न बनाता है रिवर्सल तो, तो यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करना है, क्योंकि यहाँ पे अगर कोई भी साइकोलॉजिकल लेवल पे कैंडलस्टिक पैटर्न बनाता है तो कहीं ना कहीं इंडिकेशन मिल जाता है कि मार्केट वहां से रिवर्स हो सकता है। तो अगर यहाँ पे ये सारी चीज अगर ऐसे सेटअप मिलता है तो ऐसे कुछ आप लोग को प्रॉफिट बुक करना है, ऐसे कुछ आप लोग को एंट्री प्लान करना है। यहाँ पे ऑलरेडी मैंने आप लोग को समझा दिया कि अगर फ्लैट ओपन होता है तो ऐसे कुछ ट्रेड प्लान करना है। बट अगर मार्केट यहाँ पे गैप डाउन ओपन हो जाए तो सिंपल सी बात है थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग आने देना। ऐसे अगर सेटअप दिखाता है तो आप लोग को प्रीवियस स्विंग का जितना छोटा स्टॉप लॉस हो सकता है यहाँ पे, उसके बाद आप लोग को यहाँ पे एंट्री करना है और आप लोग का फर्स्ट टारगेट यही रहेगा। बट अगर मार्केट यहाँ पे गैप डाउन ओपन होने के बाद नीचे जा रहा है तो यहाँ पे डायरेक्ट एंट्री मत करना, थोड़ा सा पुल बैक लेके फिर से ब्रेक कर रहा है तो ऐसे कुछ आप लोग एंट्री प्लान कर सकते हो। बट अगर यहाँ पे मार्केट बहुत बड़ा गैप अप ओपन हो जाए, यहाँ पे प्रीवियस स्विंग के ऊपर ही ओपन हो जाए, तो यहाँ पे याद रखना कि मार्केट ये प्रीवियस स्विंग पे ऐसे कुछ एंट्री प्लान दिखाता है, या तो यहाँ पे ओपन होते ही ऊपर साइड जा रहा है तो यहाँ पे प्रीवियस स्विंग का एसएल रख के आप लोग यहाँ पे फर्स्ट टारगेट तो यही रहने वाला है हमारा जो यहाँ पे 19,240, सिंपल सी बात है। बट अगर यहाँ पे फर्स्ट हाफ में ये टारगेट अचीव हो जाता है तो इसके ऊपर मार्केट में आप लोग को देखो यहाँ पे कोई भी बेरिश कैंडलस्टिक पैटर्न बनाता है, हम यहाँ पे पहले तो पुट साइड में एंट्री का प्लान करेंगे, वो भी छोटे लॉट के साथ। बट अगर मार्केट थोड़ा सा पुल बैक लेकर ऐसे ब्रेक कर रहा है तो यहाँ पे फ्रेश एंट्री बनती है for the upside movement. Hope ये सिंपल सा Analysis रहेगा। ये अगर सेटअप बनता है तो कल आप लोग को अच्छे प्रॉफिट्स मिलने वाले हैं। ऑलरेडी मैंने बैंक निफ्टी का भी एक्सपायरी कहाँ पे आप लोगों को खेलनी है ये भी सारी चीजें एक्सप्लेन कर दिया। होप you Analysis अगर अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना दोस्तों के साथ, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं ऐसे डेली Analysis के साथ, तब तक के लिए thank you so much.